नमस्कार, मैं हूँ Devendra Chauhan और True History Project की wars of the world series में आप देख रहे हैं इजराइल फिलिस्तीन संघर्ष पर आधारित हमारी मिनी सीरीज का छठा भाग। 14 मई 1948 को इजराइल को अपनी स्थापना के दिन ही तीन मोर्चों पर छह देशों की सेनाओं का सामना करना पड़ा। उत्तर में arab liberation army, लेबनान और syria, पूर्व में iraq और jordan और दक्षिण में मिस्र की सेनाएँ पहले से ही हमले के लिए तैयार थी। जिस वक्त इजराइल की सेना पश्चिम की ओर से jordan की अरब लीजन का वेस्ट बैंक क्षेत्र और jerusalem में मुकाबला कर रही थी, उसी समय इराकी सेना ने भी उत्तरी jordan से jordan नदी को पार कर लिया। इराकी सेना का इरादा समुद्र तटीय शहर नेतन्या पर कब्जा करने का था, पर इससे पहले ही 31 मई को इजरायली सेना ने वेस्ट बैंक इलाके में jenin शहर पर हमला कर दिया। जवाब में इराकी सेना नेतन्या के बजाय नबलूस, jenin और तुलकर्म के त्रिकोणीय इलाके की ओर बढ़ने लगी। इजराइल की गोलानी और केरमाली ब्रिगेड के 3000 सैनिकों ने तोप, आर्मर्ड कार और तीन लड़ाकू विमानों से jenin में मौजूद इराकी गैरिसन पर हमला किया और कुछ दिन तक इस शहर पर फिर से यहूदियों का कब्जा हो गया। जवाब में इराकियों ने पूरी ब्रिगेड और एक बटालियन मैदान में उतार दी, जिसके बाद इजरायली सेना को jenin से पीछे हटना पड़ा। इस तरह आखिरकार 4 जून को jenin फिर से इराकी सेना के कब्जे में था। पूरे युद्ध में ये इराकी सेना की सबसे बड़ी जीत साबित हुई। उत्तरी मोर्चे पर ही syria की फौज ने भी 14 मई को jordan नदी को पार किया और उत्तरी फिलिस्तीन में घुस गई और सी ऑफ galilee के आसपास यहूदी बस्तियों पर हमले करने लगी। सात दिन बाद स्थानीय नागरिक सेना और इजराइल की कार्मेली ब्रिगेड ने हैंड ग्रेनेड और मोलोतोव कॉकटेल बोतलों की सहायता से समाख गाँव और देगानिया के किबुत्ज में सीरियन टैंक्स को आगे बढ़ने से रोक दिया। दरअसल सीरियाई सैनिकों का मानना था कि यहूदी सैनिक उन्हें देखते ही हथियार फेंक कर भाग खड़े होंगे, पर जब उन्होंने यहूदी सैनिकों और नागरिकों को लड़ते देखा तो उनका मनोबल टूट गया। इजरायली मशीन गनों के सामने कोई 300 सैनिक खोने के बाद सीरियाई प्रेस और संसद में इस हार पर तीखी प्रतिक्रिया हुई।
जवाब में syria के राष्ट्रपति शुक्री अल कुवतली ने अपने रक्षा मंत्री, सेना के चीफ ऑफ़ स्टाफ, सेना के नंबर दो जनरल और फ़र्स्ट ब्रिगेड के सारे सैन्य अधिकारियों को बर्खास्त कर दिया और कर्नल husni al zaim को नया चीफ ऑफ़ स्टाफ बनाया। इसके बाद syria ने सीमा के साथ साथ एक छोटी सी पट्टी पर कब्जा कर लिया और अगले दो महीने तक इस कब्जे को बनाए रखा। यह भी महत्वपूर्ण है कि युद्ध की समाप्ति के बाद उन्नीस सौ उनचास में ही इसी नए जनरल husni al zaim ने राष्ट्रपति कुवतली का तख्ता पलटकर उन्हें गिरफ़्तार कर लिया। उधर arab liberation army के जनरल फौजी अल कावुकजी का भी सीरियाई नेतृत्व से झगड़ा हो गया था। कावुकजी syria और लेबनान में तख्ता पलट की राजनीति में जुट गए। लेबनान, जिसने शुरुआत में युद्ध में भाग लेने से मना कर दिया था, उसकी एक बटालियन ने 6 जून को उत्तरी इजराइल के दो कस्बों पर अचानक हमला बोल दिया और मलकिये की लड़ाई के बाद उन पर कब्जा कर उन्हें arab liberation army को सौंप दिया। इस बीच रास अल आइन की लड़ाई में फिलिस्तीनी कमांडर हसन सलामा घायल हो गए और 2 जून को उनकी मौत हो गई। इससे फिलिस्तीनी सेना का मनोबल टूट गया और युद्ध में फिलिस्तीनी पूरी तरह से विदेशी अरब सेनाओं पर निर्भर हो गए। नीचे दक्षिणी मोर्चे पर मिस्र की फौज ने भी पहले ही दिन सीमा रेखा को पार किया और इस फौज की एक टुकड़ी गजा के रास्ते तेल अवीव की ओर, जबकि दूसरी negev के रेगिस्तान में बीरशेबा और फिर बेतलहम की ओर बढ़ी। समंदर से एक टुकड़ी तेल अवीव की तरफ़ बढ़ी, जबकि मिस्री जंगी जहाजों ने तेल अवीव पर हवा से बम बरसाए। वापसी में ये जहाज़ यहूदियों से आत्मसमर्पण की मांग करते लीफलेट भी इजराइल में गिराते थे। गजा की ओर बढ़ रही टुकड़ी ने पहले तोपखाने से रफा बॉर्डर पर एक घंटे तक गोलाबारी की और उसके बाद गजा क्षेत्र में दो बस्तियों, कफार दरोम और निरिम पर हमला कर दिया। कफार दरोम में कुल तीस यहूदी सैनिकों ने सैकड़ों मिस्री सैनिकों को रोक दिया और मिस्र की फौज को इस बस्ती का घेरा डालना पड़ा। इसी तरह निरिम की बस्ती में कोई 800 मिस्री सैनिकों का मुकाबला 45 यहूदी सैनिकों से हुआ, जिनमें 12 महिलाएँ भी थी। मिस्री तोपखाने से हुई गोलाबारी में ज़्यादातर गाँव जल गया, लेकिन सामूहिक डाइनिंग हॉल की एक दीवार बची रही, जिस पर लिखा था, सिर्फ़ आदमी जीतेंगे, टैंक नहीं। तोपखाने और लड़ाकू विमानों के दो हमलों के असफल होने के बाद मिस्र की फौज पीछे हट गई और उसने निरिम किबुत्ज़ से कोई पाँच किलोमीटर पीछे अपना बेस कैंप बना लिया। इन लड़ाइयों से यहूदी सेना का हौसला तो बढ़ा ही, उसे तेल अवीव की रक्षा के लिए समय भी मिल गया।
कुछ दिन बाद मिस्र की फौज फिर से तेल अवीव की ओर बढ़ी। इस बार इस फौज ने कई यहूदी गांवों का घेरा डाल दिया, लेकिन यहूदी सैनिक और नागरिक बड़ी बहादुरी से अपने से कहीं बड़ी और ताकतवर फौज से कई दिन तक जूझते रहे। जब इजराइल की गिवाती ब्रिगेड तेल अवीव की रक्षा के लिए आ गई तो आखिरकार मिस्र का तेल अवीव पर हमला सीधी लड़ाई में नाकाम कर दिया गया। Negev के रेगिस्तान में बीरशेबा और बेतलहम की ओर बढ़ती मिस्री सेना ने मुश्किल लड़ाई के बाद बीरशेबा, हेब्रोन और बेतलहम पर कब्जा कर लिया और jerusalem की ओर बढ़ने लगी। मिस्र का इरादा jordan से पहले jerusalem पहुंचने और उसे जीतने का था, लेकिन मिस्री कमांडर अब्दुल अजीज को बेतलहम और jerusalem के बीच रामत राचेल की यहूदी बस्ती पर हमले में कड़ी लड़ाई के बाद हार का सामना करना पड़ा। रामत राचेल की लड़ाई पूरे युद्ध की अकेली लड़ाई थी जिसमें jordan और मिस्र की फौजें कंधे से कंधा मिलाकर इजराइल के खिलाफ लड़ी। जब इस बात का पता jordan के ब्रिटिश सिपहसालार जॉन ग्लब पाशा को चला तो उन्होंने jordan के फील्ड कमांडर को तुरंत अपनी सेना को वापस बुलाने का हुक्म दिया। साफ था कि हर अरबी सेना अपने अलग अलग लक्ष्य के लिए लड़ रही थी। रामत राचेल में मिस्री सेना को काफी जवान खोने के बाद पीछे हटना पड़ा था। इस लड़ाई के बाद मिस्री सेना का मनोबल टूट गया और इस मोर्चे पर उसने आगे बढ़कर हमला करने के बजाय जमे रहने की रणनीति अपना ली। इसके बाद केवल एक छोटी सी जीत मिस्र के हाथ लगी, जब 10 जून को नितजानिम की लड़ाई में हजारों मिस्री सैनिकों ने चौहत्तर इजरायली सैनिकों और सड़सठ अर्धसैनिक जवानों को पाँच दिन की लड़ाई के बाद हथियार डालने पर मजबूर किया। जब युद्ध शुरू हुआ तो इजराइल के पास गिने चुने हल्के विमान थे, जिन्हें इजराइल की स्थापना के बाद इजरायली वायुसेना कहा जाने लगा। युद्ध के पहले ही दिन मिस्र की वायुसेना ने तेल अवीव के प्रमुख एयरफील्ड पर और पावर स्टेशन पर हमला कर इजराइल के इन पुराने हल्के विमानों में से ज़्यादातर को नष्ट कर दिया। उस समय इजराइल के पास ना तो कोई लड़ाकू विमान थे, ना कोई कारगर एयर डिफेंस, लेकिन जल्दी ही इजराइल ने एयर डिफेंस उपकरण तैनात कर दिए और मिस्र के लड़ाकू विमान गिरने लगे। साथ ही इजराइल ने कुछ पुराने हल्के विमानों का बम वर्षक के रूप में इस्तेमाल किया, जो दुश्मन के विमानों से बचने के लिए केवल रात में उड़ान भरते थे। जब 20 मई को 25 avia s 199 लड़ाकू विमान चेकोस्लोवाकिया से इजराइल पहुंचे तो इजरायली सेना का मनोबल बढ़ गया, जिसके बाद इजराइल ने 31 मई की रात को jordan की राजधानी अम्मान पर हवाई हमला कर शाह अब्दुल्ला के महल पर बम गिराए और 3 जून को इजरायली वायुसेना ने पहला मिस्री जंगी तैयारा भी गिरा दिया। बाद में इजराइल ने काहिरा, दमिश्क, गाजा और अल आरिश जैसे शहरों पर भी बम गिराए। इसी तरह युद्ध की शुरुआत में इजराइल के पास नौसेना के नाम पर तीन नागरिक जहाज़ थे जो यहूदी शरणार्थियों को यूरोप से इजराइल की भूमि पर लाते थे। इन्हें भी ब्रिटिश ने पकड़ लिया था और haifa बंदरगाह में बाँध दिया था। युद्ध की शुरुआत के एक सप्ताह बाद ये नागरिक जहाज़ तेल अवीव लाए गए और इनमें डेढ़ सौ साल से भी ज़्यादा पुरानी तोपें लगाई गईं जो बहुत छोटी थी। जब 30 जून को ब्रिटिश नौसेना ने haifa बंदरगाह के रास्ते अपने आखिरी सैनिक इस क्षेत्र से वापस बुलाए तो haifa इजरायली नौसेना का प्रमुख बेस बन गया। सेकेंड वर्ल्ड वार में अमेरिका और ब्रिटेन की ओर से लड़ चुके यहूदी और गैर यहूदी नौसैनिकों द्वारा संचालित इन्हीं जहाज़ों से इजराइल ने अपने तट की निगरानी की और गजा के इलाके में बमबारी भी की। एक तरफ़ युद्ध जारी था, जबकि दूसरी तरफ़ संयुक्त राष्ट्र संघ में युद्ध विराम के प्रयास भी चल रहे थे। युद्ध विराम लागू कराने के लिए संयुक्त राष्ट्र ने Swedish diplomat count Folke Bernadotte की मध्यस्थता में एक दल भेजा, जिसने दोनों पक्षों को युद्ध विराम को बढ़ाने के लिए मनाने का प्रयास किया। आखिरकार संयुक्त राष्ट्र ने 29 मई को युद्ध विराम की घोषणा की। यह युद्ध विराम 11 जून से 8 जुलाई तक कुल 28 दिन चला। जब पहले युद्ध विराम की घोषणा हुई तो इजराइल के कब्जे में अरब क्षेत्र के नौ शहर और 50 से ज़्यादा गाँव थे, जबकि अरबों के पास यहूदी क्षेत्र का एक कस्बा, बारह अरबी गाँव और एक एयरपोर्ट था। यहूदियों की साढ़े तीन सौ वर्ग किलोमीटर ज़मीन अरबों के कब्जे में थी, जबकि अरबों की 700 वर्ग किलोमीटर ज़मीन पर इजराइल का कब्जा था। इस बीच यहूदी सेना एक आपसी संघर्ष से भी जूझ रही थी। उन्नीस सौ उनतालीस में पोलैंड में सैनिक अधिकारी रहे और बाद में इजराइल के छठे प्रधानमंत्री बने मेनाकेम बेगिन के नेतृत्व वाले इरगुन का ख्याल था कि उसे इजरायली सेना से अलग हथियार रखने की इजाज़त होनी चाहिए। इरगुन ने अपने लिए अलग से हथियार मंगाए, लेकिन नया बना और अरबों के हमलों से जूझ रहा इजराइल सैनिक सत्ता को अंदर से मिली चुनौती को बर्दाश्त नहीं कर सकता था। आखिरकार 20 जून को तेल अवीव के तट पर इजरायली सेना ने इरगुन के लिए हथियार ला रहे अल्टालेना नाम के जहाज़ पर हमला कर उस पर जबरन अधिकार कर लिया। इस हमले में इरगुन के 16 और इजराइल के तीन सैनिक मारे गए। इसके बाद इरगुन को भी इजरायली सेना में शामिल कर लिया गया और नए यहूदी राष्ट्र को अंदर से मिल रही चुनौती समाप्त हो गई। लेकिन युद्ध विराम का समय पूरा होने से एक दिन पहले ही मिस्र की एक पूरी ब्रिगेड और एक बटालियन ने दक्षिणी इजराइल के गांव Nakba पर वायुसेना, टैंक्स और तोपखाने से हमला कर दिया। जवाब में Nakba में तैनात कुल 140 इजरायली सैनिकों ने 300 अरब सैनिकों को मार दिया, जबकि इजराइल के कुल पांच सैनिक मारे गए। मिस्र का अचानक भारी फौज के साथ एक छोटे से गांव पर किया गया हमला भी नाकाम हो गया था। इसी तरह का हाल बाकी बस्तियों का भी था जिन पर मिस्र ने हमला किया था। उधर ऑपरेशन दानी के अंतर्गत इजराइल के 8000 सैनिकों ने jerusalem के रास्ते में स्थित Lydda और फिर रमले नाम के शहरों पर हमला कर उन पर कब्जा कर लिया और इन इलाकों से अरब जनता को भागने पर मजबूर कर दिया। इससे Lydda या लोड एयरपोर्ट इजरायली सेना के हाथ में आ गया। साथ ही इजराइल ने ईसा मसीह की जन्मस्थली नाजरथ पर भी कब्जा कर लिया, लेकिन लातरून के किले पर और jerusalem पर किए गए कई इजरायली हमले नाकाम रहे। 8 जुलाई को ही इजराइल ने पूर्वी jerusalem पर कब्जे के लिए ऑपरेशन केदेम शुरू किया, पर यह हमला भी नाकाम हो गया और अरब लीजन का पूर्वी jerusalem और वेस्ट बैंक पर कब्जा बना रहा। दस दिन चली इन लड़ाइयों के बाद फिर से दोनों पक्षों में युद्ध विराम लागू हो गया, जो 15 अक्टूबर तक यानी लगभग तीन महीने लागू रहा। इस बीच संयुक्त राष्ट्र संघ के मध्यस्थ काउंट bernadotte एक नए पार्टीशन प्लान पर काम कर रहे थे। यहूदी अतिवादी संगठन इरगुन और लेही का ख्याल था कि bernadotte अरब देशों के हितों के लिए काम कर रहे हैं और उन्हें डर था कि bernadotte का सुझाया नया पार्टीशन प्लान इजरायली सरकार मान भी सकती है। 16 सितंबर को जब bernadotte ने अपने प्लान की घोषणा की तो उसे दोनों पक्षों ने नकार दिया। फिर भी अगले दिन लेही ने bernadotte की हत्या कर दी। सारी बातचीत रुक गई। इसके पांच दिन बाद इजराइल की स्टेट काउंसिल ने कानून बनाया कि इजराइल जो भी भूमि युद्ध में जीता है या कभी आगे जीतेगा, वो सब इजरायली राज्य का हिस्सा होगी। इस बीच तेल अवीव haifa मार्ग पर स्थित अरब गांवों से अरब निशानची लगातार इजरायली ट्रैफिक को निशाना बना रहे थे और ये सिलसिला दूसरे युद्ध विराम के बाद भी जारी था। युद्ध विराम के दौरान ही इजराइल ने इन गांवों पर हमला किया। इन गांवों में रहने वाले अरब नागरिकों को भागकर अरब इलाकों में शरण लेनी पड़ी और इस तरह तेल अवीव haifa मार्ग खुल गया। युद्ध का तीसरा और अंतिम दौर 15 अक्टूबर 1948 को शुरू हुआ और 10 मार्च उन्नीस सौ उनचास तक लगभग पाँच महीने चला। सबसे पहले उत्तरी मोर्चे पर galilee क्षेत्र में arab liberation army ने मनारा कस्बे पर हमला किया और उस पर कब्जा कर लिया। जवाबी हमले में israel ने arab liberation army को वापस लेबनान में पीछे धकेल दिया। लिबरेशन आर्मी के कोई 400 जवान मारे गए और 550 बंदी बनाए गए, जबकि 50,000 से ज़्यादा फिलिस्तीनी नागरिकों को भागकर लेबनान में शरण लेनी पड़ी। अक्टूबर के आखिर तक इजरायली सेना ने न केवल पूरा galilee क्षेत्र जीत लिया था, बल्कि लेबनान में आठ किलोमीटर तक भी वो घुस गए थे और उन्होंने तेरह लेबनानी गांवों को भी कब्जा लिया था। और इसलिए israel के प्रधानमंत्री david ben gurion Negev के रेगिस्तान पर israel के कब्जे के लिए परेशान थे। Negev रेगिस्तान में जगह जगह मिस्री फौज तैनात थी। इस इलाके से मिस्र की फौज को हटाने के लिए israel की सेना ने 15 अक्टूबर 1948 को एक नया ऑपरेशन शुरू किया। ये हमला इतना ज़बरदस्त था कि मिस्री फौज ने कुछ ही दिनों में Negev, बीरशेबा और अशदोद के शहरों को खाली कर दिया। सिर्फ फल्लूजा में घिरी हुई मिस्री फौज ने अगले चार महीने तक israel की फौज को रोके रखा। फल्लूजा पॉकेट में घिरे चार हज़ार मिस्री सैनिकों के कमांडर थे सूडानी टाइगर कहे जाने वाले सईद ताहा बे और उनके डिप्टी कमांडर थे मेजर गमाल अब्दुल नासिर, जो बाद में मिस्र के ताकतवर राष्ट्रपति बने। फल्लूजा पॉकेट पर israel का कब्जा उन्नीस सौ उनचास में युद्ध समाप्त होने के बाद ही हो पाया। युद्ध के तीसरे दौर में israel की नौसेना का भी मिस्र की नौसेना से मुकाबला हुआ, जिसमें israel ने मिस्र के फ्लैगशिप जहाज़ अमीर फारूक को डुबो दिया। Negev रेगिस्तान पर कब्जे के लिए मिस्र और israel में जंग जारी थी। मिस्र के हमलों को नाकाम करते इजरायली सैनिक आखिरकार 10 मार्च उन्नीस सौ उनचास को फिलिस्तीनी क्षेत्र के दक्षिणी छोर तक पहुँच गए। लाल सागर पर स्थित इस इलाके को israel के कब्जे से रोकने के लिए कोई मिस्री फौज लड़ने ही नहीं आई। उसी दिन शाम चार बजे इजरायली सैनिकों ने हाथ से बना एक इजरायली झंडा फहराकर पहले अरब इजराइल युद्ध में israel की विजय का ऐलान कर दिया और उसी दिन ये युद्ध समाप्त हो गया। दिसंबर 1948 में संयुक्त राष्ट्र संघ की आम सभा में प्रस्ताव संख्या एक को पास किया गया, जो अरबों और इजराइल के बीच युद्ध विराम, शांति और शरणार्थियों की वापसी का प्रस्ताव था। इस प्रस्ताव को अरब देशों ने अस्वीकार कर दिया और इजराइल ने भी इसका विरोध किया। उन्नीस सौ उनचास में इजराइल ने दुश्मन देशों के साथ अलग-अलग शांति समझौते किए। मिस्र के साथ 24 फरवरी, लेबनान के साथ 23 मार्च, jordan के साथ 3 अप्रैल और syria के साथ 20 जुलाई को शांति समझौते पर हस्ताक्षर किए गए। इन शांति समझौतों के साथ पहला अरब इजराइल युद्ध आधिकारिक तौर पर समाप्त हो गया। युद्ध की समाप्ति पर इजराइल के पास ब्रिटिश फिलिस्तीनी मैंडेट क्षेत्र का कोई 78 फीसदी हिस्सा था, जिसमें उत्तर में पूरा galilee क्षेत्र और जजरील घाटी, मध्य में पश्चिमी jerusalem और तटीय क्षेत्र और दक्षिण में पूरा negev रेगिस्तान शामिल था। इस युद्ध के दौरान इजरायली सेना ने अपने इजरायली क्षेत्र का बचाव तो किया ही, साथ ही अरब फिलिस्तीनी क्षेत्र का कोई 60 फीसदी हिस्सा भी उसके कब्जे में आ गया। गाजा शहर के आसपास का समुद्र तटीय क्षेत्र मिस्र के हाथों में था, जिसे गाजा पट्टी कहा जाने लगा, जबकि jordan नदी के पश्चिमी किनारे पर स्थित फिलिस्तीनी क्षेत्र और jerusalem का पूर्वी हिस्सा jordan के हाथों में था। jordan ने jordan नदी के पश्चिमी किनारे के इलाके यानी वेस्ट बैंक के इलाके को jordan का हिस्सा घोषित कर दिया और उन्नीस सौ सड़सठ के सिक्स डे वार तक वेस्ट बैंक का ये इलाका jordan के ही कब्जे में रहा। इसी के साथ लगभग सात लाख अरब शरणार्थी फिलिस्तीनी इलाकों से भागकर आसपास के अरब देशों में शरणार्थी बन गए, जबकि ढाई लाख से ज़्यादा यहूदी इन अरब देशों से इजराइल की भूमि पर आकर बस गए। इस पूरे युद्ध में इजराइल के 6,373 लोग मारे गए, जो उसकी कुल आबादी का एक प्रतिशत थे। इनमें 4,000 सैनिक थे, जबकि 2,000 होलोकॉस्ट से बचे यहूदी थे। एक अनुमान के अनुसार अरब देशों के कुल 7,000 सैनिक मारे गए, जिनमें 3,000 फिलिस्तीनी, 2,000 मिस्र से, 1,000 jordan से और 1,000 syria से थे। साथ ही ब्रिटिश फिलिस्तीन में रह रहे 12 लाख फिलिस्तीनियों में से साढ़े सात लाख को अपना घर बार छोड़कर युद्ध और दंगों की विभीषिका से जान बचाकर आसपास के अरब देशों में शरण लेनी पड़ी। इस घटना को Nakba यानी तबाही का नाम दिया गया। युद्ध के बाद भी डेढ़ लाख अरब ऐसे थे जो इजरायली क्षेत्र में रहे और इजराइल के नागरिक बन गए। पूरे अरब क्षेत्र में फैले तंबूनुमा फिलिस्तीनी शरणार्थी कैंपों में रह रहे फिलिस्तीनियों की देखभाल के लिए संयुक्त राष्ट्र संघ ने UN relief and workers agency यानी यूएनआरडब्ल्यूए नामक संस्था का गठन किया। अरब लीग ने अपने सदस्य देशों को निर्देश दिया कि कोई भी इन शरणार्थियों को अपने देश में नागरिकता न दे ताकि फिलिस्तीनी क्षेत्र पर अरबों का दावा जिंदा रहे। आज भी इन अट्ठावन शरणार्थी कैंपों में चौदह लाख से ज़्यादा फिलिस्तीनी शरणार्थी रहते हैं, जबकि कोई पचास लाख फिलिस्तीनी अरब क्षेत्र से बाहर सारी दुनिया में, विशेषकर यूरोप में और अमेरिका में रहते हैं। दूसरी ओर युद्ध की शुरुआत से ही उन्नीस सौ इक्यावन के आखिर तक कोई सात लाख यहूदी इजराइल में आकर बस गए, जिनमें एक लाख से ज़्यादा iraq से आए थे और सवा लाख से ज़्यादा नाजी अत्याचारों से मुक्ति के बाद यूरोप में बने शरणार्थी कैंपों से आए थे, जबकि दो लाख सत्तर हजार यहूदी पूर्वी यूरोप, खासकर रोमानिया और पोलैंड से आए थे। युद्ध के बाद इजरायलियों ने अपने देश के पुनर्निर्माण पर ध्यान दिया। अरब देशों और यूरोप व अमेरिका से आए यहूदियों को नागरिकता दी गई और उनके लिए नई बस्तियों का निर्माण किया गया। धीरे धीरे जिंदगी पटरी पर लौटने लगी, लेकिन उन्नीस सौ बावन से इजराइल के लिए परिस्थितियां फिर से बदलने लगी। 9 नवंबर उन्नीस सौ बावन को नए यहूदी राष्ट्र की स्थापना में महत्वपूर्ण योगदान देने वाले इजराइल के पहले राष्ट्रपति चाइम वीजमान की मृत्यु हो गई। लगभग इसी समय अमेरिका के राष्ट्रपति हैरी ट्रूमैन, जो इजराइल के बड़े हितैषी थे, वो अपने आठ साल के कार्यकाल को पूरा करते हुए अमेरिकी राजनीति में हाशिए पर चले गए। फिर अगले साल दिसंबर उन्नीस सौ तिरपन में इजराइल के राष्ट्रीय संघर्ष का सबसे बड़ा चेहरा रहे पहले प्रधानमंत्री david ben gurion ने राजनीति को अलविदा कह दिया और वो negev के रेगिस्तान में सदे बोकर नाम की बस्ती में रहने लगे, जहां वो खेती करते और इजराइल के इतिहास पर ग्यारह भागों वाली अपनी किताब लिखते। तब तक इजराइल एक देश के रूप में पूरी तरह स्थापित हो चुका था, लेकिन उसके चारों ओर स्थित अरब देशों को युद्ध में अपनी पराजय का दंश चुभता था। इस बीच अरब राजनीति भी तेजी से करवट बदल रही थी। 20 जून उन्नीस सौ इक्यावन को जब jordan के शाह अब्दुल्ला अल अक्सा मस्जिद के दौरे पर थे, तो एक 21 साल के फिलिस्तीनी उग्रवादी ने तीन गोलियां मारकर उनकी हत्या कर दी। उनके साथ चल रहे 16 साल के पोते और भविष्य के शाह हुसैन को भी गोली मारी गई, पर उनकी छाती पर लगे एक मेडल ने उन्हें बचा लिया। इस घटना का असर इतना ज़्यादा था कि 16 साल बाद उन्नीस सौ सड़सठ के युद्ध के दौरान शाह हुसैन ने इजराइल के साथ किसी भी तरह की बातचीत करने से मना कर दिया।
उधर मिस्र में 23 जुलाई उन्नीस सौ बावन को एक सैनिक विद्रोह में मोहम्मद नजीब और गमाल अब्देल नासिर ने बादशाह फारूक का तख्ता पलट दिया और अगले साल डेढ़ सौ साल पुराने मोहम्मद अली राजवंश की जगह सेना ने ले ली। 1956 से अरबी एकता के सूत्रधार और फल्लूजा की लड़ाई के मिस्री हीरो रहे कर्नल गमाल अब्दुल नासिर का मिस्र पर एक छत्र राज हो गया और 1956 के स्वेज क्राइसिस के बाद उनकी लोकप्रियता पूरे अरब जगत में चरम पर थी। नासिर ने फरवरी उन्नीस सौ अट्ठावन में syria के साथ एक संयुक्त देश बना लिया, जिसे यूनाइटेड अरब रिपब्लिक कहा गया। इससे पहले syria में राष्ट्रपति शुक्री अल कुव्वतली को सैन्य तख्ता पलट में हटा दिया गया था और नए राष्ट्रपति बने Kurdish general husni al zaim को भी पाँच महीनों बाद एक दूसरे जनरल ने गिरफ्तार कर मृत्युदंड दे दिया था। iraq में एक सैनिक तख्ता पलट में 14 जुलाई उन्नीस सौ अट्ठावन को हाशमी राजवंश के शाह फैसल की खानदान समेत हत्या कर दी गई। इन सब राजनीतिक बदलावों के पीछे एक बड़ा कारण इन देशों की 1948 में इजराइल के हाथों हुई हार थी, जिसके बाद अरब जनता में राजशाही पर सवाल उठने लगे थे। लेकिन इस बीच फिलिस्तीन से भागे हुए शरणार्थी अलग-अलग देशों में तंबुओं में रहने पर मजबूर थे, पर उन्हें उम्मीद थी कि एक दिन अरब के मुसलमान कूटनीति और युद्ध में हारी हुई उनकी जमीन उन्हें वापस दिलाने के लिए फिर से इजराइल से एक नया युद्ध करेंगे। शरणार्थियों के गले में लटकी पुराने खाली किए हुए घरों की चाबियां उन्हें अपनी तबाही की याद दिलाती थी और अरब राजधानियों में बदलती तस्वीर कह रही थी कि पहला अरब इजराइल युद्ध एक कभी न खत्म होने वाली लड़ाई का बस पहला दौर था।